Hello everybody and welcome to GoHash गुलबर्गा रमजान की ईद से पहले चांदरात होती है और चांदरात में सब लोग शौपिंग लिए बाहर निकलते हैं चांदरात बिजनस का एक बहुत ही बड़ा फोकल पॉइंट होता है पिछली बार के अगर आप चांदरात देखें तो कई हजारों लोग शौपिंग ले निकले थे लेकिन इस बार COVID-19 को चलते हुए कंप्लीट लॉक्डाउन चल रहा है और आपको बाहर निकलने की इजासत नहीं है यह जो वीजूल्स आप देख रहे हैं वो सुपरमार्केट के हब के हैं जहां पर आप देख रहे हैं कंप्लीटली हर चीज बंद है किसी ने यह ने सोचा था कि चांदरात इस तरह से भी गुजरेगी वीरान सडके बंद दुकाने इस बात की गवाई देता है कि गुलपरकाद डिस्टिक अडिमिस्ट्रेशन और यहां की पबलीक ने चांदरात को बिलकुल अपनाया है लॉक्डाउन में इससे पहले सुभा में संडे कर्फ्यू रखा गया जहां पर किसी को बाहर आने की इज़दन नहीं थी लोग अगर आ सकते हैं तो सिर्फ एसेंशल चीजन के लिए इस्टिक अडिमिस्ट्रेशन और पुलिस डिपार्टमेंट ने काफी सकती रखी थी सुभा की इस कर्फ्यू में कोविड-19 को चलते हुए रमजान का स्पेशल जो बिजनस का मन्त होता है वो सभी की लोग के लिए एक बड़ा फेलिर रहा कई जगा कई डिस्ट्रिक्स में और स्टेट्स में दोकानों को खोलने का आदेश था लेकिन गुड़गा डिस्ट्रिक अडिमिस्ट्रेशन बढ़ते हुए केसेस को यहां पर मार्किट बंद करने का फैसला लिया और सारे लोगों ने इस डिसिजन को बैक किया और कोई भी घर से बाहर नहीं निकला और कानून का पालन किया उमिद करते हैं कि कल इत की नमाज है और आप सब लोग अपने घर पर नमाज अता करेंगे अपने घर में रहिए सुरक्षित रहिए और देखते रहिए गोहाश आप सब को गोहाश टीम की तरफ से इत मुबारक करें जर आप लोग जाय हमाज हम भांन का इसलीव थे तर दिख वोग बाहिए पर उनेतियेाज़ लाओ व्ग्छान अजा वंड़का वीक प्राइवा है। झाल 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 झाल